Hello everyone, Rekha recipe में आपका स्वागत है। आज मैं प्लेन rice बनाने जा रही हूँ। आप बोलेंगे rice बनाने तो सबको आता है, लेकिन ये वीडियो उनके लिए है जिसको खुले बर्तन में, पैन में चावल बनाने में परेशानी होती है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। प्लेन rice बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक कप चावल ले रही हूँ। मैं बासमती rice ले रही हूँ, आप कोई भी चावल यूज कर सकते हैं। चावल को अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल को दो से तीन बार धो लिया है। चलिए अब चावल बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं एक खुला सा पैन ले रही हूँ। इस तरह से देखिए, इसमें हम चावल डाल देंगे। चावल को मैंने अभी तुरंत वॉश किया है, पहले से चावल को सोख करके नहीं रखा है। तो यहाँ पर इसमें पौने दो कप पानी डालेंगे। चावल अगर आपका ज़्यादा मोटा है तो पानी दो कप कर दें, लेकिन बासमती rice में पौने दो कप पानी में ये चावल अच्छे से हो जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए दो कप से थोड़ा सा कम है, इतना पानी डालें। पानी कितना डालना है ये गैस के फ्लेम पर भी डिपेंड करता है, तो आप उसका भी ध्यान रखें। अभी जब हम चावल डाले हैं तो अभी गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। इस तरह से अच्छे से मिला दें और इसको ढक देंगे। गैस का फ्लेम जब तक हाई रखेंगे जब तक कि चावल में अच्छे से उबाल नहीं आता है। तो यहाँ पर मैं इसको ढक दूँगी। छोटी छोटी बातें हैं, इसका ध्यान रखें। और जैसे ही चावल में अच्छे से उबाल आ जाता है, ये देखिए यहाँ पर गैस को मीडियम कर दें। गैस का मीडियम करना और हाई करना चावल बनाने में बहुत ही ज़रूरी पॉइंट होता है। तो गैस को यहाँ पर मीडियम पर कर दें। चावल को यहाँ पर 80 परसेंट ढकेंगे। इससे क्या होगा कि चावल जो है वो ऐसे उबल के बाहर नहीं गिरेगा और ढक्कन रखने से चावल अच्छे से पकते भी रहेगा। तो इसीलिए हम लोग 80 परसेंट ढकते हैं। अब ऐसे ढक्कन हटा के एक बार चेक करेंगे। चावल के नीचे में अगर पानी है, यहाँ पर देखें ऊपर से जब सारा पानी सूख गया है तो आप एक बार चेक कर लें। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी है, तो चावल को यहाँ पर पाँच मिनट और पकाएंगे। गैस को यहाँ पर मीडियम में ही रहने दें। यहाँ पर पाँच मिनट बाद चेक करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक चाकू से ऐसे देख रही हूँ, ऐसे नीचे में पानी नहीं है, तो इसका मतलब चावल हमारा पक चुका है। तो यहाँ पर गैस को बंद कर दें और ढक के चावल को पाँच से सात मिनट और छोड़ देंगे। चावल को अगर आप चम्मच से पूरा ऐसे चलाएंगे तो टूट जाएगा, इसीलिए चावल को आराम से चलाएं। और यहाँ पर देखिए पाँच मिनट बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए हमारा बहुत ही खिला खिला चावल बन के तैयार है। चावल बिल्कुल सही से पका है, पानी का नाप बिल्कुल सही था। ये देखिए, अगर आपकी चावल थोड़ी मोटी है तो पानी दो कप कर दें। बिल्कुल ही PerfectRice बन के तैयार होगा बिना किसी झंझट के। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कुछ बातें जो समझ में नहीं आई होगी तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।